हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे हमेशा की तरह हॉलीवुड की उन मूवीज़ के बारे में जो कि हाल फिलहाल में यूट्यूब पे अपलोड हो चुकी हैं। इस वीडियो में आपको action, comedy, horror, science fiction, adventure लगभग सभी कैटेगरी की मूवीज़ देखने को मिल सकती हैं और हमेशा की तरह इन सभी मूवीज़ के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, जिससे कि इन मूवीज़ को यूट्यूब पे ढूंढने में आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और हो सके तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि कोई भी अच्छी मूवी मिस ना हो जाए। और एक ज़रूरी बात कि इनमें से कुछ मूवीज़ अनऑफिशियली अपलोड हैं जो कॉपीराइट की वजह से कभी भी रिमूव हो सकती हैं, इसलिए लिस्ट में से यदि कोई भी मूवी आपको अच्छी लगती है तो उस मूवी को जितना भी जल्दी हो सके वॉच कर लेना। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो की शुरुआत करते हैं action drama science fiction movie Snowpiercer से। ये मूवी 2013 में आई थी। मूवी में कहानी देखने को मिलती है कि कुछ लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं और उनका ये एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, जिससे टेम्परेचर डाउन हो जाता है और पृथ्वी पर बर्फ़ जमने लगती है। फिर कहानी फोकस करती है एक ट्रेन पे जो 24 घंटे चलती है और इस ट्रेन को पृथ्वी का पूरा चक्कर लगाने में लगभग एक साल लगता है। तभी जितने भी लोग बचे होते हैं वो सभी इस ट्रेन के अंदर बैठ जाते हैं, लेकिन जो गरीब लोग होते हैं उन्हें ट्रेन के सबसे पीछे के डब्बे में बैठाया जाता है और जो अमीर लोग होते हैं वो इन गरीबों को टॉर्चर करते हैं। अब इससे आगे की स्टोरी आपको इस मूवी को देखकर पता करनी चाहिए। और इस मूवी को आई पर seven point one out of ten की रेटिंग मिल चुकी है। नंबर इलेवन पे ब्रिज टू टेराबेथिया। ये मूवी 2007 में आई थी। फैंटेसी एडवेंचर फैमिली मूवी है। मूवी में कहानी जेस की, जिसका कोई फ्रेंड नहीं होता है। एक दिन जेस के पड़ोस में एक लड़की रहने आती है जिसका नाम लेस्ली होता है। लेस्ली उसी स्कूल में पढ़ती है जिस स्कूल में जेस पढ़ता है। एक दिन स्कूल में रेस होती है, उस रेस में जेस हार जाता है और लेस्ली फर्स्ट आती है। तभी जेस और लेस्ली में दोस्ती हो जाती है। जब जेस और लेस्ली घर आ रहे होते हैं तभी ये दोनों रेस लगाते हैं और भागती हुई जंगल में पहुंच जाते हैं, लेकिन इन दोनों को ये पता नहीं होता है कि ये मैजिकल जंगल है। उसके बाद इस मूवी के अंदर इन दोनों के साथ क्या कुछ होता है वो आपको इस मूवी को देखकर एंजॉय करना चाहिए। इस मूवी की I M D B rating seven point two out of ten. List number ten की हमारी मूवी है कोलम्बियाना। ये मूवी 2011 में आई थी। एक्शन ड्रामा थ्रिलर मूवी है। मूवी में स्टोरी है एक छोटी सी लड़की की जिसका नाम कटेलिया होता है। उसके पिता डॉन ल्यूइस के लिए काम करते हैं, लेकिन कटेलिया के पिता एक दिन डिसाइड करते हैं कि वो ये सब गलत काम छोड़ देंगे और अपनी फैमिली के साथ नॉर्मल लाइफ जिएंगे। लेकिन जब ये बात डॉन ल्यूइस को पता चलती है तो वो कटेलिया की फैमिली को जान से मार देता है, लेकिन कटेलिया बच जाती है और वो शिकागो में अपने अंकल के पास चली जाती है और वो ये तय करती है कि वो बड़ी होकर किलर बनेगी, जिससे वो अपने पेरेंट्स की मौत का बदला डॉन ल्यूइस से ले सके। अब इसके बाद इस मूवी में कटेलिया क्या कुछ करती है और फिर क्या कुछ एक्शन एक्टिविटीज़ होती हैं वो आपको इस फिल्म को देखकर पता करनी चाहिए। इस मूवी की I M D rating six point four out of ten है। नंबर नाइन पे अलोन। ये हॉरर ड्रामा मिस्ट्री मूवी है जो कि 2020 में बनी थी। इस मूवी के अंदर कहानी देखने को मिलती है जेसिका की, जिसके हस्बैंड की छः महीने पहले डेथ हो चुकी है और वो अभी तक डिप्रेशन से बाहर नहीं आई है, इसलिए वो इस घर को छोड़कर दूसरी जगह शिफ्ट होना चाहती है। तभी वो अपने सामान को पैक करके उस घर को छोड़ के चली जाती है, लेकिन रास्ते में जेसिका की गाड़ी को फॉलो करने लगता है, इसलिए वो डर जाती है। लेकिन फिल्म में ट्विस्ट और टर्न तब आता है जब जेसिका की गाड़ी खराब हो जाती है, तभी एक साइकोपैथ जेसिका को किडनैप कर लेता है और उसको बेसमेंट में बंद कर देता है। और इस साइकोपैथ अब तक बहुत सी लड़कियों को दर्दनाक तरीके से मार चुका है। अब इससे आगे क्या जेसिका खुद को बचा पाएगी या नहीं, ये आपको इस मूवी के अंदर देखना चाहिए। इस मूवी को आई एम डी पर six point two out of ten की रेटिंग मिल चुकी है। नंबर एट की हमारी मूवी है द हर्ट लॉकर। ये मूवी 2008 में आई थी। एक्शन बहुत थ्रिलर मूवी है। इस मूवी की स्टोरी बताने से पहले इतना बता देता हूँ कि इस मूवी ने छः ऑस्कर अवार्ड विन किए थे। अब बात करते हैं इस मूवी की स्टोरी की। मूवी की शुरुआत होती है ईरान से, जहाँ पे एक बॉम्ब डिस्पोजल टीम होती है जो बॉम्ब को डिस्फ्यूज करने का काम करती है। इस टीम को शेन वॉर्न लीड करता है। एक दिन इस टीम में मैथ्यू नाम का सोल्जर मारा जाता है, तभी उसकी जगह पे जेम्स नाम का सोल्जर आता है और वो बॉम्ब डिस्फ्यूज करने में एक्सपर्ट होता है। लेकिन शेन वान को जेम्स नौसिखिया लगता है। तभी इस टीम को पता चलता है कि बगदाद में बॉम्ब ब्लास्ट होने वाला है। उसके बाद इस मूवी की स्टोरी में क्या कुछ होता है वो आपको इस मूवी में देखना चाहिए। ये बहुत ही कमाल की मूवी है और यदि आपको एक्शन वॉर मूवी देखना पसंद है तो आपको ये मूवी मिस नहीं करनी चाहिए। इस मूवी की I rating seven point five out of ten है। इस लिस्ट के अंदर नंबर सेवन पे आती है वाई हिम। ये मूवी 2016 में आई थी, एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है और इस मूवी को आई पर 6.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिल चुकी है। मूवी की कहानी में दिखाया जाता है कि लेड और स्टेफनी एक दूसरे से प्यार करते हैं। एक दिन स्टेफनी के पिता अपना बर्थडे मना रहे होते हैं, तभी स्टेफनी अपने पिता को विश करने के लिए उनसे वीडियो कॉलिंग करती है, लेकिन उसी रूम में लेड आ जाता है और वो इंटीमेट होने के लिए अपने कपड़े उतारने लगता है। तभी स्टेफनी लेड के बारे में अपने पिता को बताती है कि वो उससे शादी करना चाहती है, लेकिन मूवी में ट्विस्ट तब आता है जब स्टेफनी की फैमिली लेड के घर उससे मिलने जाती है तो स्टेफनी के पिता को लेड का रवैया पसंद नहीं आता है, इसलिए वो स्टेफनी की शादी लेड से कराने के लिए मना कर देते हैं। अब इसके बाद इस फिल्म में क्या कुछ कॉमेडी होती है वो आप इस मूवी को देखकर जानो। यदि आपको कॉमेडी मूवी देखना पसंद है और आपने इस मूवी को नहीं देखा है तो आपको ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए क्योंकि आपको पसंद आ सकती है। इस लिस्ट के अंदर नंबर सिक्स पे आती है प्रोजेक्ट वॉल्फ हंटिंग। ये मूवी 2022 में आई थी, एक्शन क्राइम हॉरर मूवी है। इस मूवी की स्टोरी बताने से पहले इतना बता देता हूँ कि इस मूवी में आपको बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल सीन देखने को मिल सकते हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा खून खराबा देखने को मिल सकता है। यदि आपको इस तरह की मूवी देखना पसंद नहीं है तो आप इस मूवी को स्किप कर सकते हैं। बात करें इस मूवी की स्टोरी की तो इसमें कहानी देखने को मिलती है कि साउथ कोरिया के कुछ खतरनाक क्रिमिनल्स फिलीपीन भाग जाते हैं, तभी एक स्पेशल टीम बनाई जाती है और ये टीम उन क्रिमिनल्स को पकड़ती है जो फिलीपीन में छिपे होते हैं। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तब आता है जब ये टीम इन क्रिमिनल्स को कार्गो शिप के जरिए साउथ कोरिया ला रहे होते हैं, तभी उस शिप में कोई चीज़ इन क्रिमिनल और पुलिस वालों को एक एक करके मारना शुरू कर देती है। अब ऐसे में ये लोग उस शिप में किस तरह सर्वाइव करते हैं और वो चीज़ क्या है जो इन लोगों को मार रही है, इस सब कुछ जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी चाहिए। यदि आपको स्लैशर मूवी देखना पसंद है तो ये फिल्म आपको पसंद आ सकती है और इस मूवी को आई पर six point one out of ten की रेटिंग मिल चुकी है। नंबर फाइव पे द सैलोश। ये मूवी 2016 में आई थी, एडवेंचर ड्रामा सर्वाइवल मूवी है। मूवी में स्टोरी है नैन्सी की, वो अमेरिका से मैक्सिको आती है और वो उस जगह पे जाती है जहाँ पे उसकी माँ बहुत पहले आई थी, लेकिन अब नैन्सी की माँ की डेथ हो चुकी है। तभी नैन्सी उस बीच पे पहुँच कर सर्फिंग करने लगती है और वहाँ पे दो लड़के और भी होते हैं जो सर्फिंग कर रहे होते हैं। तभी शाम होने वाली होती है और वो दोनों लड़के चले जाते हैं, लेकिन नैन्सी नहीं जाती और उस समुद्र में और भी इंजॉय करना चाहती है। तभी अचानक से एक शार्क नैन्सी के ऊपर हमला करती है जिससे नैन्सी घायल हो जाती है और उसकी सर्फिंग बोट भी डूब जाती है। तभी नैन्सी को समुद्र में एक मरी हुई डॉल्फिन दिखाई देती है। वो अपनी जान बचाने के लिए उस मरी हुई डॉल्फिन पर बैठ जाती है और रात भी होने वाली होती है और यदि वो तैर के बाहर जाती है तो वो शार्क उसको जान से मार सकती है। अब ऐसे में नैन्सी किस तरह सर्वाइव करती है वो आप इस मूवी को देखकर जानो। इस मूवी को आई पर six point three out of ten की रेटिंग मिली है। नंबर फोर पे है डेथ रेस। ये मूवी 2008 में आई थी। इस साईफाई एक्शन थ्रिलर मूवी है। मूवी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि अमेरिका में क्राइम बढ़ते जा रहे थे, तभी वहाँ की सरकार प्राइवेट जेल बनवाती है, जिनमें से एक थी टर्मिनल आइलैंड। इस जेल में मौत की रेस होती है, जो भी इस रेस में हारता है वो मारा जाता है और जो इस रेस को विन करता है उसे रिहा कर दिया जाता है, चाहे उसका क्राइम कितना भी बड़ा क्यों ना हो।
फिर कहानी फोकस करती है जेंसन पे, इसकी वाइफ को कोई जान से मार देता है और सारा इल्ज़ाम जेंसन पे आ जाता है। तभी जेंसन को टर्मिनल आइलैंड भेज दिया जाता है। तभी उस जेल की वार्डन जेंसन से रेस में हिस्सा लेने के लिए कहती है और वार्डन बताती है कि यदि तुम इस रेस को जीत जाते हो तो तुम्हें रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन मूवी में ट्विस्ट तब आता है जब जेंसन को ये पता चलता है कि जिसने उसकी वाइफ को मारा है वो इस जेल में है और वो इस रेस में हिस्सा लेने वाला है। अब इसके बाद इस मूवी में क्या कुछ होता है वो आप इस मास्टरपीस मूवी को देखकर जानो। इस मूवी में आपको जेसन स्टेथम लीड रोल में देखने को मिलेंगे। यदि यहाँ पे मेरी तरह जेसन स्टेथम के फ़ैन हो तो आपको ये मूवी मिस नहीं करनी चाहिए, जिसको आई पर six point four out of ten की रेटिंग मिली है। नंबर थर्ड पे मेगालोमैनियाक। ये मूवी 2022 में आई थी। ये एक्शन हॉरर मिस्ट्री मूवी है। मूवी में स्टोरी है एक साइको किलर की, जो शहर में लोगों को बहुत ही बेरहमी से मारता है और पुलिस इस साइको किलर को ढूंढती है, लेकिन ये पकड़ा नहीं जाता है और फिर अचानक से वो कहीं लापता हो जाता है और इस बात को काफ़ी साल बीत जाते हैं। फिर कहानी फोकस करती है उस साइको किलर के बेटे पे, जो अपने पिता की तरह साइको किलर बनना चाहता है, इसलिए वो लोगों को तड़पा तड़पा के मारना शुरू कर देता है। इसके बाद इस मूवी में क्या कुछ होता है और क्या कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं वो जानने के लिए आपको इस फिल्म को देखना पड़ेगा। काफ़ी कमाल की मूवी है और इस मूवी को आई पर 5.6 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। नंबर सेकंड पे है किंगडम ऑफ हेवन। ये मूवी 2005 में आई थी। एक्शन बॉल एडवेंचर मूवी है। मूवी की शुरुआत होती है सन ग्यारह सौ चौरासी से, जहाँ पे बेलियन की वाइफ सुसाइड कर लेती है। तभी प्रिस्ट उस लेडी का गला काट के दफना देता है। फिर कहानी फोकस करती है गॉडफ्रे पे, जो कि बेलियन का पिता होता है। वो यरूशलेम से अपने बेटे से मिलने आता है और वो बेलियन से अपने साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन वेलियन मना कर देता है, इसलिए गॉडफ्रे अकेला चल देता है। तभी वेलियन को पता चलता है कि प्रिस्ट ने उसकी वाइफ का गला काट के दफनाया है। तभी वो गुस्से में आकर प्रिस्ट को जान से मार देता है और अपने पिता गॉडफ्रे के साथ यरूशलेम चलने लगता है। अब इस एडवेंचर में बेलियन के साथ क्या कुछ होता है और यरूशलेम पहुंचने के बाद इस मूवी में क्या कुछ होता है वो आपको इस फिल्म में देखना चाहिए। इस मूवी को आई पर seven point two out of ten की रेटिंग मिल चुकी है। दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अभी तक पसंद आ रहा है तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर कीजिएगा, जिससे कि हॉलीवुड की कोई भी नई मूवी यूट्यूब पे अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। लिस्ट में लास्ट नंबर वन की हमारी मूवी है एक्स मैन फर्स्ट क्लास। ये मूवी 2011 में आई थी। इस साईफाई एक्शन मूवी है और इस मूवी को आई पर 7.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है। इस मूवी की स्टोरी बता के मैं आपका मजा खराब नहीं करूंगा। वैसे तो ये मूवी आपने देखी होगी या जिन्होंने नहीं देखी है या जो दोबारा से देखना चाहते हैं तो अभी के टाइम पे इस मूवी को यूट्यूब पे हिंदी में देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and good bye.